Hello friends, welcome to our YouTube channel TAIYARI EXAM KI। आज के इस वीडियो में हम लोग कक्षा दसवीं की हिंदी काव्य खंड से पाठ यहाँ पे दस है। पाठ का नाम है अक्षर ज्ञान और जिनके लेखिका हैं अनामिका। NCERT book से हम लोग संपूर्ण पाठ का हल देखने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ऑलरेडी गद्य खंड का भी playlist बन चुका है, आप लोग चाहें तो उसे देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या चैनल के playlist में भी जाके देख सकते हैं। ओके, तो देखिए हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं। पाठ दस है अक्षर ज्ञान और जिनके यहाँ पे लेखिका है अनामिका, आप लोग याद रखेंगे इसमें लेखक नहीं है, इनमें लेखिका है जिनका नाम है अनामिका। क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पे, कविता में तीन उपस्थितियाँ हैं, स्पष्ट करें कि वे कौन-कौन सी है। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, प्रस्तुत कविता में प्रवेश, बोध और विकास तीन उपस्थितियाँ आई है। अक्षर ज्ञान की प्रक्रिया सबसे पहले यहाँ पे प्रवेश लिखा हुआ है, प्रवेश की वातावरण में प्रारंभ हुई है। उसके बाद बोध में कुछ परिपक्वता सॉरी उसके बाद बोध में कुछ परिपक्वता दिखाई पड़ने लगती है। अंत में विकास क्रम उपस्थित होता है, जहां निरंतर आगे बढ़कर अक्षर को मूर्त रूप देने का प्रयास सफल होता है। ठीक है, अब आइए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। कविता में क का विवरण स्पष्ट कीजिए। तो उत्तर हो जाएगा, प्रस्तुत कविता में कवित्री छोटे बालक द्वारा प्रारंभिक अक्षर बोध को साकार रूप में चित्रित करते हुए कहती है कि क को लिखने में अभ्यास पुस्तिका का चौखट छोटा पड़ जाता है। कर्मपथ भी इसी प्रकार प्रारंभ से फिसलन भरा होता है। कहने का अभिप्राय, जब बच्चा अभ्यास पुस्तिका में क लिखता है तो उसका चौखट जो है छोटा पड़ जाता है, क्योंकि बच्चे को पता नहीं होता कि कितना बड़ा लिखना है या नहीं लिखना है। वो ऐसे करता है और इस टाइप से पूरा इसी को पूरा देता है तो अभ्यास पुस्तिका उसका छोटा पड़ जाता है। ओके, तो इसी प्रकार जो कर्म पथ होता है वो भी प्रारंभ में फिसलन भरा होता है। ओके, अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री आता है आप लोगों के पास, खालिस बेचैनी किसकी है, बेचैनी का क्या अभिप्राय है? उत्तर हो जाएगा यहाँ पे खालिस बेचैनी खरगोश की है। ध्यान से आप लोग याद रखेंगे, खालिस बेचैनी किसकी है, तो खरगोश की है। क सीख कर ख सीखने के कर्म पथ पर अग्रसर होता हुआ साधक की जिज्ञासा बढ़ती है। जैसे कि क लिखना सीख गए तो अब ख सीखने की जिज्ञासा भी बढ़ती है और वह आगे बढ़ने को बेचैन हो जाता है, ग भी सीखना चाहता है। बेचैनी का अभिप्राय है आगे बढ़ने की लालसा, जिज्ञासा एवं कर्म में उत्साह। ओके, अब देखिए यहाँ पे प्रश्न संख्या चार आता है, बेटे के लिए अड़ा क्या है और क्यों? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, ध्यान से देखेंगे, ये जो क्वेश्चन नंबर फोर आप देख रहे हैं ये एग्जाम के दृष्टिकोण से वीवीआई प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिए, बेटे के लिए अड़ा उसको गोद में लेकर बैठने वाली माँ है। माँ स्नेह देती है, वात्सल्य प्रेम देती है, मतलब कि अथाह प्रेम देती है। अड़ा की क से लेकर घ तक सीखने के क्रम के बाद आता है, वहाँ स्थिरता आ जाती है, साधना क्रम रुक जाता है। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार कर्मरत बालक माँ की गोद में स्थिर हो जाता है। ओके, अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव आता है आप लोगों के पास, बेटे के आंसू कब आते हैं और क्यों? उत्तर हो जाएगा, सीखने के क्रम में बारंबार प्रयास करने पर भी जब बालक विफल हो जाता है तब पहली बार तो पहली विफलता जो होती है उस पर आंसू आ जाते हैं, क्योंकि कठिनतम प्रयास के बाद विफल होना कष्टदायी स्थिति कष्टदायी स्थिति उत्पन्न करता है। कहने का अभिप्राय, जब आप कोई काम कर रहे हो उसमें आपको सफलता नहीं मिलती है बहुत मेहनत करने के बाद भी, तो विफल तो होना विफल होना निश्चित नहीं है, लेकिन कभी-कभी इंसान विफल हो जाता है, तब जो उसके आंसू निकलते हैं वो विफलता के आंसू निकलते हैं। ओके, और वो बहुत कष्टदायी स्थिति उत्पन्न करता है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स आता है आप लोगों के पास, कविता के अंत में कवित्री शायद अव्यय का क्यों प्रयोग करती है, स्पष्ट करें।
उत्तर हो जाएगा, यहाँ कविता के अंत में कवयित्री शायद अव्यय का प्रयोग करके यह स्पष्ट करना चाहती है कि जो अक्षर ज्ञान में बच्चों को मशक्क़त करना पड़ता है, वही मशक्क़त सृष्टि के विकास में करना पड़ा होगा। यानी कि जब बच्चा जन्म ले रहा था तो उस समय में, उस समय भी काफ़ी मशक्क़त करना पड़ा होगा। शायद सृष्टि का प्रारंभिक क्रम इसी गति से चला होगा। ओके, अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन आता है, कविता किस तरह एक सांत्वना और आशा जगाती है, विचार करें। उत्तर हो जाएगा, कविता में एक प्रवाह है जो विकासवाद के प्रवाह का बोध करता है। सांत्वना और आशा सफलता का मूल मंत्र है। अक्षर ज्ञान की प्रारंभिक शिक्षण प्रक्रिया अति संघर्षशील होती है, लेकिन अक्षर ज्ञान करने वाली ममता की मूर्ति माँ सांत्वना और आशा का बोध कराती है। ठीक है, अब देखिए व्याख्या करे आता है। ये क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे और भी भी आई भी है, तो इसे भी आप लोग ध्यान से देखेंगे। ओके, व्याख्या करें। गमले सा टूटता हुआ उसका ग, घड़े सा लुढ़कता हुआ उसका घ। ध्यान देंगे आप लोग, गमले सा टूटता हुआ उसका ग और घड़े सा लुढ़कता हुआ उसका घ। इस टाइप का भी क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि घड़े सा भी लुढ़कता हुआ उसका क्या होता है, घ, अड़, क, ख, इस टाइप का एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। ओके, तो आप लोग को ध्यान से देखना है। तो उत्तर हो जाएगा, प्रस्तुत व्याख्या पंक्तियाँ हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक के अक्षर ज्ञान शीर्षक से उद्धृत है, कहने का अभिप्राय लिया गया है। प्रस्तुत अंश में हिंदी साहित्य की समसायिक समसामयिक कवित्री अनामिका ने अक्षर ज्ञान की प्रारंभिक शिक्षण प्रक्रिया में संघर्षशीलता का मार्मिक वर्णन किया है। आगे चलते हैं हम लोग। कवित्री कहती है कि बच्चों को अक्षर ज्ञान की प्रारंभिक शिक्षण प्रक्रिया कौतुकपूर्ण है। एक चित्रमय वातावरण में विफलताओं से जूझते हुए अनवरत प्रयास आशान्वित निरंतर आगे बढ़ते हुए बच्चे की कल्पना की गई है। ग को सीखना गमले की तरह नाजुक है जो टूट जाता है, साथ ही घ घड़े का प्रतीक है जिसे लिखने का प्रयास किया जाता है लेकिन लुढ़क जाता है। फिर आगे चलते हैं।
अर्थात गमले की ध्वनि से बच्चा ग सीखता है और घड़े की ध्वनि से घ सीखता है। ओके, वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। हमारे चैनल पे आपको सोशल साइंस के ऑल सब्जेक्ट का भी क्वेश्चन आंसर का सॉल्यूशन मिल जाएगा। चाहें तो आप लोग playlist पे विजिट कीजिए, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। Thanks for watching.